हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं Activitysheet के बारे में, जो Kaksha 6 से लेकर 8 तक की है। इसकी संख्या 39 है और यहाँ पर आपको अपनी टीचर का नेम लिखना है, यहाँ अपना नेम लिखना है और आज की डेट क्या है 5/3/2022। बेटा इसको स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर आप सभी हमारे यहाँ क्या करते हो, वीडियो को लाइक करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो और फुल वीडियो को वॉच करके कमेंट करते हो और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करते हो, तो ऐसा करने पर आप में से कोई से 3 लक्की विनर्स को वीकली, 3 को मंथली प्राइस दिया जाएगा और मंथली प्राइस में है स्मार्ट वॉच। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। रीडिंग इंस्ट्रक्शन फॉर स्टूडेंट, जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए रीडिंग इंस्ट्रक्शन दी गई है। Let your voice reflect the tone of the story और your personality of the character. जो आपकी वॉइस है उसमें टोन ऑफ द स्टोरी होनी चाहिए, यानी कि वो स्टोरी क्या टोन दिखा रही है और क्या पर्सनैलिटीज़ आपको जो है करेक्टर की, वो पर्सनैलिटी भी आपके अंदर आनी चाहिए। Do not read too fast, कभी भी ज़्यादा तेज रीड नहीं करना चाहिए। And very pace your you can pause the emphasis, और जब भी कोई इन्फेसिस आए तो वहाँ पर थोड़ा सा पॉज होना चाहिए। Hello children, hello children, let's read a story about friend. चलिए आज हम लोग फ्रेंडशिप के ऊपर एक स्टोरी रीड करते हैं। Mybestfriend. Once upon a time, एक बार की बात है, टू फ्रेंड्स, दो दोस्त, Aman and Naseer were walk down thought a desert, एक डेजर्ट में पैदल चल रहे होते हैं। At some point in the journey, एक पॉइंट ऑफ जर्नी पे पहुंचकर they had argument and Aman slap Naseer's face. इनके बीच में झगड़ा हो जाता है, कुछ कहा सुनी हो जाती है और उसके बाद अमन ने क्या करा, तमाचा मार दिया नसीर के फेस पर। Naseer was hurt but he did not say anything. वो बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ उस मोमेंट पे और उसने कुछ नहीं बोला। However he wrote in the sand, उसने रेत में क्या है लिखा, today mybestfriend slap me in the face, आज मेरे एक दोस्त ने मुझे तमाचा मारा मेरे चेहरे पर। They keep on walking until they found the oasis. जब तक रेगिस्तान में, ठीक है, एक ओसिस नहीं मिला तब तक वो वॉक करते रहे। And they were they decide to take bath since it was real hot. उन्होंने क्या करा, डिसाइड करा कि वो अब क्या है, आज जो है एक बाथ लेंगे क्योंकि आज बहुत ज़्यादा गर्मी है। Suddenly Naseer got stuck in stump and start devouring them. The Aman saved without harvesting. तभी क्या होता है, तभी क्या होता है तो बच्चों, तभी क्या होता है, नसीर सडनली जो है दलदल में फंस जाता है और वो डूबने लग जाता है। तभी अमन बिना कुछ सोचे समझे उसने अचानक से उसमें जो है उसको बचा लिया और आफ्टर रिकवर जब वो दलदल से बाहर निकल कर आया तो जो नसीर था उसने रोड क्या करा, today mybestfriend save my life, आज मेरे दोस्त ने क्या करा, मेरी ज़िंदगी बचा ली। ठीक है, Aman asked when I slap you, जब मैंने तुम्हें तमाचा मारा, you wrote it in sand, तुमने उस समय सैंड पे लिखा था, and now you have written in stone, why, आप तुम जो है स्टोन पर क्यों लिख रहे हो। Nasir replied when someone hurt us, जब कोई तुम्हें हर्ट करे तो हमेशा उसे एक मिट्टी पे लिखो, एक रेगिस्तान पे लिखो, जिससे क्या है, जिससे फॉरगिवनेस कैन इरेज अवे, यानी कि वो तुमसे अब जब क्षमा मांगे तुम उसे भूल जाओ। But when someone does something good for us, जब कोई आपके लिए अच्छा करे और भला करे तो हमेशा उसे क्या है, एक पत्थर पे लिखो जिससे कोई हवा भी आकर उसे मिटा ना सके। अमन हग नसीर, अमन ने तुरंत उसे हग कर लिया और आज से उसके दोस्त ने उसे एक नई शिक्षा दी। और क्या थी वो, मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है, always try and see good in peoples, हमेशा लोगों की अच्छाई को देखने की कोशिश करो, बुराइयों को नहीं। आगे देखिए सजेस्टेड एक्टिविटीज़, कुछ एक्टिविटीज़ आपको दी गई हैं। विजिट करना है आपको आपकी स्कूल लाइब्रेरी में, सर्च करना है इसी तरीके की एक स्टोरी को, ठीक है, स्टोरी को सर्च करना है। इसके बाद बेटा क्या करना है आपका, देखो क्वेश्चन नंबर वन और टू दोनों मैं एक साथ करवाऊंगा, ठीक है, तो आप थोड़ा सा वेट करिएगा। दूसरा क्वेश्चन क्या बोला गया है, इसमें तो स्टोरी वो लिख देंगे हम लोग, नीचे क्या करना है, मेक करना है फ्लैश कार्ड को, ठीक है, जो कि इस स्टो-, उस स्टोरी पे बेस्ड होगा जिसे आपने क्या करा है, लाइब्रेरी में फाइंड करा है। अब फ्लैश कार्ड होता क्या है, देखो बेटा फ्लैश कार्ड क्या होता है, एक तो फ्लैश कार्ड होता क्या है पहले इसके बारे में समझ लो। एक आप ऐसे कार्ड बनाओगे जिसमें कुछ उस स्टोरी से रिलेटेड आप क्या कर लोगे, ड्राइंग्स वगैरह बना लोगे, ठीक है। इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे कार्ड्स बनाओगे उस स्टोरी से रिलेटेड ड्राइंग्स होंगी जिसमें, और उसके बाद उससे पढ़, मतलब उसको देखते ही आपके दिमाग में एक स्टोरी बननी चाहिए। तो चलिए ये दोनों क्वेश्चंस मैं आपको एक साथ करवा देता हूँ, फ्लैश कार्ड भी बनवा देता हूँ और स्टोरी भी लिखवा देता हूँ क्वेश्चन नंबर वन में। तो बेटा आज की स्टोरी क्या है, आज की स्टोरीज में देखिए है मिट्ठू और उसके फ्रेंड्स के बीच ऊपर मैंने एक स्टोरी बनाई है जिसमें क्या है, रिवर को वो बचाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस स्टोरी का मेन मोटिव क्या है, सेव रिवर आप कह सकते हो। इसका मोरल क्या निकल कर आएगा, सेव रिवर, ठीक है। पहले ही मैंने मोरल आपको बता दिया है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी को। देखो क्वेश्चन नंबर वन में तो पहले ये जो लाइंस मैंने लिख रखी है ना, इसको लिखोगे। जैसे यहाँ पर चलिए मैं बताता हूँ आपको क्वेश्चन नंबर वन में क्या लिखना है। क्वेश्चन नंबर वन में आप लाइंस लिखोगे, Mithu and his friend enjoyed playing in forest once day They decide to have earlier in the morning taking bath in local river. Mithu और उसके दोस्त क्या कर रहे थे, ये क्वेश्चन नंबर वन में लिखोगे जितना भी लिख रहा हूँ, लिखा हुआ है, ठीक है। जो पिक्चर्स बनी है टू में बनेंगी, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। तो मिट्ठू और उसके दोस्तों ने क्या करा, एक बार फॉरेस्ट में रहते थे और एक दिन उन्होंने डिसाइड करा कि कल सुबह जल्दी जाकर हम लोग क्या करेंगे, लोकल रिवर में नहाएंगे जाके। तो on reaching the river side they shocked see that the river was filled with a plastic wastes and water polythenes and bag. उन्होंने देखा कि वहाँ पर जो रिवर है वो प्लास्टिक वेस्ट्स, बॉटल और इनसे फिल्ड है। They were unhappy see the river condition, और उन्होंने रिवर की इस कंडीशन को देखकर बहुत अनहैप्पी हुए। So they decide clean the river removing the plastic wastes, और उसके फ्रेंड्स ने और उसने क्या करा, डिसाइड करा कि जो प्लास्टिक वेस्ट्स हैं उसे रिमूव कर कर वहाँ रिवर में रखेंगे। They all enjoyed and to receive there the beautiful river. उन सभी ने क्या करा, उस वहाँ से सारा वेस्ट निकाला और उस रिवर को क्लीन कर कर दोबारा से जो है क्लीन करने का वर्क चालू कर दिया। कुछ देर बाद क्लीनिंग के कुछ समय बाद वहाँ रिवर में वापस से पानी आ गया और उन्होंने एंजॉय करा वहाँ पर बात। और यहाँ से क्या करा, वो वापस से घर वापस चले गए। Henry the Mithu was thoughtfully, अब उनके दिमाग में एक थॉट आता है, and he want to know the name of some things made up of plastic, how dangerous for animals. और वो जानना चाहते थे किस तरीके से चीज़ें प्लास्टिक से बनी है और कितनी ज़्यादा डेंजरस हो, होती है प्लास्टिक एनिमल्स के लिए। तो बेटा यहाँ पर जितना भी ये लिखा है, ठीक है, जितना भी लिखा हुआ है ये सारा आप क्वेश्चन नंबर वन में क्या कर दोगे, ये सारी चीज़ें क्वेश्चन नंबर वन में, ठीक है, इसी सीक्वेंस में लिख दोगे, ठीक है, जिस सीक्वेंस में मैंने इसको पढ़ा है। यानी सबसे पहले ये, फिर ये वाला ब्रैकेट, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, सारे हो जाएंगे मिलाकर आंसर नंबर वन। इसके बाद क्या करोगे, आप एक फ्लैश कार्ड बनाओगे। फ्लैश कार्ड कैसे बनाओगे, एक कार्ड पे ये पिक्चर बनाओगे, दूसरे कार्ड पे ये पिक्चर, तीसरे कार्ड पर ये पिक्चर चली जाएगी, ठीक है, जो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा। कार्ड पे पिक्चर बना के क्या, वहीं बुक्स जो आपका क्वेश्चन होगा उसी में इस तरीके से पिक्चर बना देना। तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे ये, पांचवें पे ये और छठे पे ये पिक्चर बना देना और ये आपका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो जाएगा। तो जो पिक्चर्स हैं, ये जो पिक्चर्स हैं ये क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है, ठीक है, जो ये है क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। और ये जो रिटर्न लिखा हुआ है ये सारा क्या है, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो बच्चों अगला क्वेश्चन क्या है, थिंक एन इंसिडेंट। एक इंसिडेंट को थिंक करिए जिसमें आपने अपने दोस्त की मदद करी है, उसके बाद आपको कैसा फील हुआ इसके बारे में लिखना है और इस एक्सपीरियंस को साठ से सत्तर वर्ड्स के ज़्यादा, पचास से सत्तर वर्ड्स से ज़्यादा नहीं लिखना है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो बच्चों इसका आंसर लिख लीजिए एक बार, once my friend got very sick, बहुत ज़्यादा बीमार हो गया था और उसने जो है वर्क नहीं करा था स्कूल का, ठीक है। Then I help him complete the work, मैंने उसके काम को पूरा करवाने में उसकी मदद करी। And all has work complete quickly, और जितना भी स्कूल वर्क था वो सारा क्विकली कंप्लीट हो गया और उसके बाद हम बहुत हैप्पी हुए। इस आंसर को आप वहाँ पर क्या कर लोगे बेटा, लिख लोगे, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो बेटा आगे आपकी worksheet क्या होती है, यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना।
वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।